Hello everyone, this is Neha and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप बहुत बढ़िया होंगे। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल स्टडी Parcham में। आज english pedagogy में हम कुछ नए क्वेश्चंस को देखने वाले हैं और ये सारे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर बेस्ड है, यानी previous year most important session चलेगा ये, और ये स्पेशली फॉर पेपर टू के लिए है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पेपर वाल, वन वाले बच्चे इसको नहीं देखेंगे। मैं, मैं बार बार बोल रही हूँ कि सिलेबस क्या है आपका, सेम है, तो सेम सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वेश्चन आपके उसी के इर्द गिर्द घूमेंगे, यानी क्वेश्चन आपका थोड़ा सा घुमा फिरा कर आपको चेंज करके आएगा आपको पेपर टू में, है ना। लेकिन टॉपिक सेम है तो हो सकता है मे बी कि पेपर टू वाले क्वेश्चन पेपर वन में भी देखने को मिल जाए, तो इग्नोर नहीं करना है। ज़्यादा से ज़्यादा अभी ये टाइम जो है आपके पास वन वीक का टाइम है, नेक्स्ट संडे को I think आपका एग्जाम है, तो नेक्स्ट संडे तक आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा देखिए, है ना। आपको पेपर वन वाले बच्चों को पेपर टू का भी मिल रहा है वो भी देखो, अगर पेपर टू वाले बच्चे पेपर वन का भी मिल रहा है तो आप देखो, क्योंकि क्या होती है ना इंग्लिश और हिंदी की pedagogy, मतलब आप देखोगे 95% आपको सेम मिलेगी, है ना। थोड़ी सी डिफिकल्टी लेवल ऊपर नीचे होती है, लेकिन कॉन्सेप्ट आपका एक ही रहता है, तो इसलिए आपको इग्नोर नहीं करना है। जहाँ से जैसे आपको प्रीवियस ईयर मिले आप उसको देखिए और आप जाके एग्जाम अच्छे से देख कर आइए, है ना। तो बिना किसी देरी के हम पहले वीडियो को स्टार्ट करेंगे, अपने क्वेश्चन को देखेंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए, जिससे आपको नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। और जिन स्टूडेंट ने, जिन बच्चों ने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है वो अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देख सके और अपनी प्रैक्टिस को बहुत ही अच्छा कर सके, ठीक है। तो चलिए फिर बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। और, एक बात मैं और बता दूं कि आपको डरना नहीं है, है ना, डरना नहीं है, बहुत अच्छे से आप जाइए, एग्जाम दीजिए। और मैं एक लाइन आपके लिए भी यहाँ पर बोलना चाहूँगी, अटल बिहारी वाजपेयी की लाइन है कि हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा, काल के कपाल पर लिखता मिटाता हूँ, गीत नया गाता हूँ, गीत नया गाता हूँ। तो आपको डरना नहीं है, है ना। CTET बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, बहुत तोप चीज़ नहीं है, क्वालिफाइंग एग्जाम है और आप ज़रूर क्वालिफाई होंगे। इसीलिए इसी के साथ क्लास को स्टार्ट करते हैं और पढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, Which of the following is not a classroom resource for learner in teaching learning of language? जब आप टीचिंग लर्निंग करते हैं लैंग्वेज की, लैंग्वेज की जब क्लासरूम होती है तो उसमें क्लासरूम रिसोर्स यानी क्लासरूम का संसाधन या साधन नहीं है, आपको बताना है यहाँ पर, ठीक है। आपके चार ऑप्शन दिए हैं यहाँ पर। पहला ऑप्शन है क्लासरूम लाइब्रेरी। क्लासरूम लाइब्रेरी जो होती है वो वन ऑफ द रिसोर्स मानी जाती है। जैसे आपकी टेक्स्ट बुक जो होती है वो वन ऑफ द रिसोर्स है, उसी तरह classroom library is a one of the resource, है ना, ऑफ टीचिंग लर्निंग प्रोसेस। उसके बाद रीडिंग कॉर्नर का बहुत कॉन्सेप्ट हमने सुना है कि क्लासरूम में एक रीडिंग कॉर्नर बनाइए और उस रीडिंग कॉर्नर पे आपको बुक्स कैसी रखनी है, बच्चों के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग बुक रखनी है, ताकि बच्चे जाएं और उनको कोई रिस्ट्रिक्शन ना रहे, बच्चे अपनी नीड के अकॉर्डिंग, अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग वहां से बुक उठाएं और पढ़ें, ठीक है। तीसरा है क्लासरूम प्रोसीड्योर और चौथा है वर्ड वॉल। वर्ड वॉल का मतलब है कि वॉल पर बहुत सारे आपको ल-, teaching learning thought, teaching learning चीज़ें लिखी रहती हैं बहुत सारे। आप ज़्यादातर वर्ड वॉल का या वॉल, वॉल पे जो पिक्चर बनी रहती है आप छोटे क्लासेस में देखोगे, जो आप प्री प्राइमरी के क्लास देखोगे उनकी क्लास बहुत रंगीन दिखती है। क्यों दिखती है? वहाँ पे ए बी सी डी लिखा रहता है, बच्चों की राइम्स लिखी रहती है ना, तो उससे क्या होता है, बच्चे क्या होते हैं, बच्चों को अच्छा फील होता है और बच्चे वो as a reading material, as a reading resources उसको यूज़ करके उससे पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये तीनों तो रीडिंग क्लासरूम रिसोर्स के रूप में आएगा, ठीक है। पहला यानी क्लासरूम लाइब्रेरी, दूसरा रीडिंग कॉर्नर और चौथा वॉल, वर्ड वॉल। लेकिन जो क्लासरूम प्रोसीड्योर है ना, ये वे होता है टीचिंग करने का, है ना। क्लासरूम प्रोसीड्योर का मतलब है कि how to teach a class, किस तरह से आप टीच क्लास को, किस वे से आप क्लास को टीच कर रहे हो, किस तरह से अपने क्लास को आप कंट्रोल करते हो, how to manage your class is called classroom procedure. तो ये मैनेज करने का तरीका होता है टीचिंग लर्निंग का प्रोसेस में, टीचिंग लर्निंग रिसोर्सेज में ये नहीं आता है। यानी यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, यानी क्वेश्चन नंबर वन का option number three will be the correct answer. Now move on to next question, question number two हम देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है हमारा असर्शन और रीजन से है, है ना। सबसे पहले हम देखेंगे असर्शन क्या बोल रहा है। A plan for individualized learning must be created by the language teacher. यानी individual, individualized learning क्या होती है, हर बच्चे के अकॉर्डिंग, हर बच्चे के नीड के अकॉर्डिंग आपको प्लान को ऑर्गेनाइज करना पड़ता है, प्लान को बनाना पड़ता है, है ना। तो प्लान को कंडक्ट करना पड़ता है, है ना, क्रिएट करना पड़ता है, क्योंकि क्या है, क्लासरूम में आपको डाइवर्सिटी मिलेगी, हर डिफरेंट कल्चर के मल्टीलिंगुअलिज्म मिलेगी, डिफरेंट कल्चर के यानी मल्टी कल्चर के बच्चे आएंगे, है ना। तो सबके लिए आप एक ही मेथड का यूज़ क्लासरूम में नहीं कर सकते हो। हर तरह के बच्चे आएंगे आपके पास, स्लो लर्नर भी आएंगे आपके पास, नॉर्मल बच्चे भी आएंगे, है ना, बच्चे आपके पास गिफ्टेड भी आएंगे। तो उसके अकॉर्डिंग आपको इंडिविजुअलाइज प्लान को क्रिएट करना होता है और ये लैंग्वेज टीचर का काम होता है। बिल्कुल सही बात है, ये टीचर करेगी। तो पहला यहाँ पर आपका जो असर्शन है वो हमें सही लग रहा है, ठीक है। उसके बाद क्या है, there is a diversity in learner in a learning of a new language, ठीक है। यहाँ पर कहने का मतलब है कि there is a diversity in a learn, diversity in learner in the learning of new language. देखिए डाइवर्सिटी आपको मिलती है, डाइवर्सिटी क्योंकि अलग-अलग लर्नर है और उनको लर्निंग न्यू न्यू लैंग्वेज जो होती है उसको लर्न करने के लिए अलग-अलग सबकी क्या होती है, चॉइस होती है, डाइवर्सिटी होती है। ये भी बात सही है, दोनों बात यहाँ पे सही बताई गई है। लेकिन ये कहना कि ये जो यहाँ पर ऑप्शन ए आर ट्रू और बी आर A is a true and R is false, ये गलत होगा क्योंकि यहाँ पे स्टेटमेंट जो है वो दोनों सही है, ठीक है। आपको डाइवर्सिटी मिलेगी, नई लैंग्वेज को सीखने में आपको क्लासरूम में डाइवर्सिटी मिलेगी, ठीक है। और ये भी कहना अच्छा है कि हर बच्चे के लिए आपको इंडिविजुअलाइज, अ, अ, प्रोग्राम को क्या करना है, क्रिएट करना, ये भी सही बात है। लेकिन यहाँ पे क्या दिया है कि आर को रीजन फॉल्स बता रहा है, ठीक है, और ए इज ट्रू। दूसरा है A and R are true but R is not correct explanation of A. देखिए यहाँ पर ये सही लग रहा है, देखिए ये दोनों स्टेटमेंट तो सही है, लेकिन अगर ये कहना कि इंडिविजुअल लर्निंग प्लान को आप क्रिएट कर रहे हो क्योंकि वहां पे नई लैंग्वेज को सीखने के लिए वहां पे क्या होती है, डाइवर्सिटी मिलती है, तो ये कहना बहुत हद तक सही नहीं माना जाएगा। स्टेटमेंट दोनों सही है, लेकिन इस दोनों में जो इसका रीजन बताया जा रहा है ये रीजन गलत है, ठीक है, क्योंकि यहाँ बात की जा रही है न्यू लैंग्वेज की और यहाँ पर यहाँ पे लैंग्वेज टीचर को क्रिएट करना होगा अलग-अलग मेथड का जहाँ बच्चे लैंग्वेज को सीख सके। स्टेटमेंट दोनों सही है लेकिन कनेक्शन जो है वो सही नहीं है, इसीलिए हम यहाँ पे ऑप्शन बी के साथ जाएंगे। Both A and R are true but R is not a correct explanation of A, ठीक है। चलिए move on to next question, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हम देखेंगे, in which method does the learner first language play a central role in a teaching. यानी लर्नर का जो फर्स्ट लैंग्वेज, फर्स्ट लैंग्वेज क्या होता है, आपका मदर टंग, आपकी मातृभाषा जो होती है वो फर्स्ट लैंग्वेज होती है। तो यहाँ पे बोलने का मतलब ये है कि जो कौन सा ऐसा मेथड है जिसमें लर्नर का जो फर्स्ट लैंग्वेज है यानी उसका मदर टंग को सेंटर में रखा जाता है, है ना, यानी उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते हो, उसका यूज करके ही आप टारगेट लैंग्वेज को पढ़ाओगे। मान लो कि हिंदी कोई भाषी बच्चा है, मोस्टली हिंदी भाषी बच्चा हमारे देश में पाए जाते हैं, हिंदी भाषी बच्चा है, उसकी मदर टंग हिंदी है और उसकी टारगेट लैंग्वेज क्या है, इंग्लिश है, जिसको उसको सीखना है, ठीक है। तो जब आप इसको ये सेंटर ऑफ पोजीशन में रहेगा किस मेथड में, जब आपको इंग्लिश सिखानी होगी, इंग्लिश क्या है, टारगेट लैंग्वेज, और ये है हमारी फर्स्ट लैंग्वेज, इंग्लिश है सेकेंड लैंग्वेज। जो टारगेट लैंग्वेज होती है वो हमारी सेकंड लैंग्वेज होती है। टारगेट लैंग्वेज जिसको हमें सीखना है, जिसको हमें लर्न करना है, एक्वायर कौन, कौन से लैंग्वेज को करते हैं हम, एक्विजिशन हमारा फर्स्ट लैंग्वेज होता है, हमारा मदर टंग होता है, ठीक है। तो क्या होगा कि किस यहाँ पे मेथड चार दिए हुए हैं, किस में आपको मदर टंग जो होगी यानी आपकी फर्स्ट लैंग्वेज को सेंटर में रखा जाता है, यानी जिसमें आप ट्रांसलेशन का यूज करके आप बच्चों को पढ़ाते हो। मान लीजिए इंग्लिश के वर्ड बोले और उसको ट्रांसलेट करके हिंदी में बच्चे को हम क्या कर रहे हैं, समझा रहे हैं, तो वो होती है, वहां पे हम फर्स्ट लैंग्वेज को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, तो उस लैंग्वेज को हम बोलते हैं ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, जिसको जी टी एम मेथड के नाम से हम जानते हैं, जिसमें हम आपकी जो नेटिव लैंग्वेज होती है, जो आपकी मदर टंग लैंग्वेज होती है, जो आपकी फर्स्ट लैंग्वेज होती है, उसको हम इग्नोर नहीं करते, उसको इंपॉर्टेंस देते हैं और वो सेंटर पोजीशन पे रहता है, ठीक है।
यहाँ पे कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग में आप रियल लाइफ का एग्जाम्पल के थ्रू बच्चों को सिखाते हो। टास्क बेस्ड लर्निंग भी उसी तरह की होती है, एक टास्क की तरह, एक प्रॉपर प्रोसीड्योर की तरह बच-, बच्चों को प्लान करके प्लान्ड वे में आप पढ़ाते हो तो वो टास्क बेस्ड होती है। और ये डायरेक्ट होता है ना, ये बिल्कुल अपोजिट होता है ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड का। डायरेक्ट मेथड का जो होता है वो जिसमें आप टारगेट लैंग्वेज को जब पढ़ाओगे तो सारी पूरी क्लास आपकी टारगेट लैंग्वेज में होगी, आप दूसरे लैंग्वेज का यूज नहीं कर सकते हो, रिस्ट्रिक्टेड रहता है दूसरा लैंग्वेज। यानी आप जब इंग्लिश पढ़ा रहे हो तो पूरी क्लास आपकी इंग्लिश में ही चलेगी, बोलना लिखना पढ़ना सब कुछ है ना, आप हिंदी का यूज नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल सा सेकंड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। Move on to next question. अगले क्वेश्चन को हम देखेंगे, question number 4। Chetan's first language was Bhojpuri. Since arriving in Tamil Nadu, he no longer speak Bhojpuri and only speak English with the natives, है ना। When the new second language replaced the native language, this is an example of, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि चेतन नाम का एक बच्चा है, वो क्या बोलता है, उसकी फर्स्ट लैंग्वेज क्या है, भोजपुरी, यानी उसकी फर्स्ट लैंग्वेज क्या होती है, ऑलवेज मदर टंग होती है, भोजपुर, भोजपुरी उसकी लैंग्वेज है, मे बी ये बिहार से बिलोंग करता है बच्चा, तो उसकी फर्स्ट लैंग्वेज भोजपुरी है। लेकिन उसके फादर के मान लो इनकेस वो तमिलनाडु ट्रांसफर हो गया तो वो चला गया तमिलनाडु। अब वहाँ पे वो सिर्फ इंग्लिश में बात कर रहा है, क्योंकि क्या है, तमिलनाडु के लोग क्या है, भोजपुरी नहीं जानते हैं और ये बच्चा तमिल नहीं जानता है, तो यहाँ पे जो बेसिक कम्युनिकेशन का एक ही साधन रह जाएगा वो रहेगा इंग्लिश। इंग्लिश के थ्रू ये क्या करेगा, कम्युनिकेट करेगा दूसरे तमिल, ये तमिलनाडु के लोग हैं, नेटिव लोग जो वहाँ रहते हैं, और ये बच्चा है चेतन जो कि भोजपुरी बोलता था। अब इसके पास, इसको एक तो भोजपुरी आती थी पहले से, उसके बाद इसको इंग्लिश आती थी, लेकिन जैसे ही ये तमिलनाडु पहुंचा, तमिलनाडु पहुंचने के बाद इसको अपने भोजपुरी को छोड़ना पड़ा और सिर्फ ये इंग्लिश में ही कम्युनिकेट कर पा रहा है तमिलनाडु, तमिलनाडु के नेटिव लोगों से, ठीक है। कहने का मतलब यहाँ पे ये है। तो when the new second language replace the native language, this is an example. अब उसको क्या करना पड़ रहा है, अपने भोजपुरी को छोड़ना पड़ रहा है, यानी वहां पे सब्ट्रैक्ट कर रहा है, वहां पे उसको हटा रहा है, है ना, और इंग्लिश के थ्रू वो क्या कर रहा है, कम्युनिकेट कर रहा है। तो यहाँ पे वही बोला जा रहा है, when the new second language replace, replace जब करते हैं नेटिव लैंग्वेज को, है ना, this is an example of subtractive, sub subtractive bilingualism. इसको हम सब्ट्रैक्टिव, जहां पे हम हटाते हैं, हम रिप्लेस करते हैं, है ना, हम रिमूव करते हैं वहां पे it is a type of bilingualism. Bilingualism का ये टाइप है जिसको हम सब्ट्रैक्टिव बाइलिंगुअलिज्म कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप पढ़ के जाइएगा, ठीक है।
और एक होता है एडिटिव बाइलिंगुअलिज्म, जहां पर हम ऐड करते हैं नए लैंग्वेज को, कोई लैंग्वेज को, एक नए लैंग्वेज को जब हम ऐड करेंगे तो वो एडिटिव बाइलिंगुअलिज्म हो जाएगा। जब हम अपने नेटिव जिस लैंग्वेज को हम बोलते आ रहे हैं पहले लैंग्वेज को हम रिप्लेस करेंगे वो होता है सब्ट्रैक्टिव, ठीक है। यहाँ पे कोड मिक्सिंग और कोड स्विचिंग नहीं होगा। बाइलिंगुअलिज्म का मतलब होता है जिसको दो भाषाएं आती हैं, ठीक है। कोड मिक्सिंग का मतलब मैं आगे चल के आपको बताऊंगी, कोड स्विचिंग और what is the basic difference between code mixing and code switching, याद रखिएगा। कोड मिक्सिंग और कोड स्विचिंग से भी आजकल बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इसको आज मैं समझा दूंगी आपको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, Which of the following support a pre reading activity. Pre reading activity के बारे में आपको बताना है। तीन तरह की रीडिंग होती है, पहली होती है प्री रीडिंग, फिर होती है ड्यूरिंग रीडिंग और तीसरी होती है पोस्ट रीडिंग। तीन तरह की रीडिंग होती है, यानी रीडिंग से पहले, रीडिंग ड्यूरिंग द रीडिंग जब आप पढ़ रहे हो वो, और पोस्ट रीडिंग, रीडिंग के बाद। तो तीन तरह की एक्टिविटी होती है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया हुआ है, चार ऑप्शन में से आपको क्या करना है, एक सेलेक्ट करना है कि प्री रीडिंग की एक्टिविटी कौन सी है। पहला ऑप्शन है asking learner to summarise the text, दूसरा है यूजिंग अ प्रिडिक्शन टास्क, तीसरा है टीचिंग ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर एंड चौथा है यूजिंग पाराफ्रेजिंग टास्क। अब यहाँ पर आपको मैंने पढ़ाया भी है आपको सब स्किल ऑफ रीडिंग में प्रिडिक्शन जो आता है, प्रिडिक्ट करना, अनुमान लगाना पहले ही, वो होती है pre reading activity. Pre reading activity में आपका प्रिडिक्शन आता है। प्रिडिक्शन क्या है, जैसे मान लो आप एक सेंटेंस पढ़ रहे हो, है ना, तो वहां पे आप दूसरे सेंटेंस में क्या होने वाला है, क्या चीज आप पढ़ने वाले हो, आप प्रिडिक्ट कर लेते हो। प्रिडिक्ट कर लेने का मतलब आप अनुमान लगाते हो कि आगे क्या होगा या आगे हम क्या पढ़ने वाले हैं, सिचुएशन आपको समझ में आने लगती है। That means pre reading, reading activity is called prediction, ठीक है। यानी ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोलता है हमसे। Which of the following is true about remedial teaching. Remedial teaching के बारे में हम क्या समझते हैं और क्या ट्रू है यहाँ पे बताना है। देखिए क्या होती है, दो चीजों को आप ध्यान में रखिएगा, डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है और डायग्नोस्टिक टेस्ट के बाद हम रेमेडियल टीचिंग कहते हैं। रेमेडियल टीचिंग का मतलब होता है उपचारात्मक शिक्षण। उपचारात्मक यानी जब कैसे डॉक्टर आपकी बीमारी को जानता है और बीमारी के जानने के बाद उपचार करता है, उसी तरह टीचर आपके लैंग्वेज में आपके, आपको कहाँ प्रॉब्लम हो रही है उसको क्या करता है, डायग्नोस करता है, उसको देखता है और उसके अकॉर्डिंग आपको, आपको टीचिंग, आपको एक्टिविटी आपके लिए प्लान को ऑर्गेनाइज करता है। तो यही होती है रेमेडियल टीचिंग, है ना। रेमेडियल टीचिंग में आपको बताना है। पहला ऑप्शन है providing support to improve performance. Performance को इम्प्रूव करने के लिए आप जब सपोर्ट प्रोवाइड करते हो वो होती है रेमेडियल टीचिंग, बात तो सही है। नेक्स्ट देखेंगे showing sympathy to backward student, sympathy को दिखाना, ये रेमेडियल टीचिंग नहीं होती है, ठीक है।
Providing extra marks, extra marks देना नहीं है बच्चों को, आपको उस तरीके से बच्चे को प्रिपेयर करना है कि बच्चे खुद एक्स्ट्रा मार्क्स लेकर आए, है ना, आपको नहीं देना है, है ना। आपको इस तरह का सपोर्ट, इस तरह का आपको प्रेफरेंस नहीं दिखाना है बच्चों को। Ex-, giving extra attention to gifted, देखिए गिफ्टेड के लिए नहीं होती है ये, आप रेमीडियल टीचिंग आप सबके लिए कर सकते हो, सिर्फ गिफ्टेड के लिए नहीं होती है, ठीक है। तो यहाँ पर होती है रेमेडियल टीचिंग बेसिकली उन बच्चों को लिए होती है जहाँ पे बच्चों को प्रॉब्लम आती है, है ना, कुछ सीखने में, कुछ समझने में, वहाँ पे हम रेमेडियल टीचिंग करते हैं। तो सिंपली यही है कि providing support to improve performance, किसी बच्चे के परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए जब आप सपोर्ट देते हो, आप उनकी हेल्प करते हो, वो होती है रेमेडियल टीचिंग। यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Now move on to next question. Next question को हम देखेंगे। Read the following statement and choose the correct option. फिर से आ गया असर्शन एंड रीजन, यानी सबसे पहले है English is an associate official language in India, बिल्कुल सही है, इंग्लिश क्या है, एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज है, है ना। और दूसरा है रीजन क्या बता रहा है कि English is taught as a foreign language in Indian school, नहीं ये गलत है। आप लैंग्वेज टू के रूप में आप ले सकते हो, लेकिन फॉरेन लैंग्वेज के रूप में आप इंडियन, इंडियन, इंडियन स्कूल में आप इंग्लिश को आप टॉट नहीं करते हो और पढ़ाते नहीं हो, है ना, या पढ़ाया नहीं जाता है। तो फॉरेन लैंग्वेज के रूप में आप इंडियन स्कूल में, ये वन ऑफ द सब्जेक्ट है आपका, फॉरेन लैंग्वेज के रूप में आप नहीं पढ़ाते हो। हाँ, आप कब पढ़ाते हो, जैसे आप फ्रेंच वगैरह, फ्रेंच वगैरह की क्लास लेते हो कि फ्रेंच सीख रहे हैं, अ, चाइनीज सीख रहे हैं, तो एज, उसको फॉरेन लैंग्वेज के रूप में आप ले सकते हो। लेकिन इंग्लिश क्या है, एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज है ओला एक्ट 1963 के अकॉर्डिंग। 1963 में एक्ट आया था जिसमें ऑफिशियल लैंग्वेज किसको बनाया गया था, Hindi. Hindi is the official language of India और English is the associate official language in India. यानी जैसे जैसे क्या है ना कि हमारे देश की कोई नेशनल लैंग्वेज नहीं है, there is no any national language in India, हमारे देश की कोई नेशनल लैंग्वेज नहीं है। रीजन क्या है, रीजन ये है कि हमारा देश क्या है, मल्टीलिंगुअलिज्म को क्या करता है, शो करता है। बहुत सारी भाषाएँ हैं यहाँ पर, भाषा में आपको क्या मिलेगी, डाइवर्सिटी मिलेगी। इसके कारण हम किसी एक भाषा को नेशनल लैंग्वेज के रूप में नहीं ले सकते, इसीलिए हिंदी को हम राज्य भाषा बोलते हैं, नॉट अ राष्ट्रभाषा। हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा नहीं है, हिंदी हमारी क्या है, राज्य भाषा है, जिसमें ऑफिशियल काम होते हैं, जो ऑफिशियल राज्य के काम काज होते हैं वो हिंदी में होते हैं और नहीं तो इंग्लिश में होते हैं। तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट तो सही है कि English is a associate language of India according to OLA act 1963, और इंग्लिश फॉरेन लैंग्वेज के रूप में नहीं होता है, है ना। इंग्लिश क्या है, सेकेंड लैंग्वेज है अकॉर्डिंग टू एनसीएफ 2005, है ना। एनसीएफ 2005 के अकॉर्डिंग इंग्लिश क्या है आपकी सेकेंड लैंग्वेज है। उसमें साफ साफ लिखा है कि according to observation English is the second language of India और अकॉर्डिंग टू मल्टीलिंगुअल कंट्री, अगर मल्टीलिंगुअल कंट्री को आप अगर, अ, ध्यान में रखते हो तो India, English is a global language in India या ग्लोबल लैंग्वेज, क्योंकि इंग्लिश एक ऐसा लैंग्वेज है कि ये ऑल ओवर वर्ल्ड में आप बोली जाती है, तो इंग्लिश को हम ग्लोबल लैंग्वेज के रूप में भी समझते हैं और माना जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे सेकंड गलत है, यानी आर रीजन गलत है, असर्शन सही है, यानी A is true and R is false, option number first. ठीक है, चलिए move on to next question, question number 8 देखेंगे। Which of the following is not characteristics of language? Language की कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है। पहला है लैंग्वेज इज सिंबलिक, बिल्कुल सही है, हम सिंबल में लैंग्वेज को पढ़ते हैं ना, हम साइन लैंग्वेज के रूप में लैंग्वेज को, तो सिंबलिक तो है ही। लैंग्वेज इज स्टैटिक, नहीं, लैंग्वेज स्टैटिक नहीं होती है, लैंग्वेज डायनेमिक होती है। स्टैटिक का मतलब क्या होता है? स्थिर। लैंग्वेज स्थिर है नहीं, देखिए आप स्टेट चेंज करोगे आपके लैंग्वेज चेंज हो जाती है, या आप जैसे जैसे एक्सपीरियंस होगी आपको लाइफ में आगे बढ़ोगी आपकी लैंग्वेज भी बदलती रहती है। तो लैंग्वेज को ये कहना कि लैंग्वेज स्थिर होती है उसमें आप कोई चेंजेस नहीं कर सकते हो, यानी लैंग्वेज स्टैटिक होती है, ये कहना गलत है। लैंग्वेज इज डायनेमिक, लैंग्वेज क्या है? डायनेमिक है। इसीलिए तो आपको यहाँ पे इंडिया में क्या मिल रही है? मल्टी लिंगुअल, मल्टी कल्चर है आपके इंडिया में, मल्टी अलग-अलग, अ, स्टेट में अलग-अलग भाषाएं बोली जाती हैं, तो यहाँ पे आपको डाइवर्सिटी मिल रही है, तो स्टैटिक कहाँ से हो सकता है? यहाँ पे डायनेमिक रहता तब सही होगा। लैंग्वेज इज सोशल, बिल्कुल सही है, लैंग्वेज सोशल है, क्योंकि क्यों सोशल है? हम लैंग्वेज के थ्रू तो इंटरेक्शन करते हैं, किसी के साथ कन्वर्सेशन करते हैं। Language is systematic, language systematic होती है, ये भी बात सही है। तो यहाँ पे गलत पूछा गया था, not a characteristics of language, यानी option number 2 will be the correct answer of this question. Now move on to next question, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। ठीक है, read the following statement and choose the correct option, यानी फिर से असर्शन रीजन, असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन आपको बहुत मिलेंगे। Prompting student to recall previous knowledge is important. आप बच्चे को क्या कर रहे हो? प्रॉम्प्ट कर रहे हो, प्रॉम्प्ट करिए प्रेरित कर रहे हो, और बच्चों को ये बोल रहे हो कि रिकॉल करिए अपने प्रीवियस नॉलेज को। प्रीवियस नॉलेज को रिकॉल करोगे तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। अब आप देखोगे कि जब मान लो आप सिक्स क्लास में हो, सिक्स क्लास से जब आप सेवेंथ में जाओगे तो आपको, आपको 10 दिन एक महीना आपको प्रीवियस में जो आपने सिक्स में पढ़ा होगा उन सब चीज़ों को रिकॉल कराया जाता है, क्योंकि previous knowledge as a base काम करता है। जब आप प्रीवियस नॉलेज को पढ़ोगे तो जब आप एक, कुछ नई चीज़ पढ़ोगे ना तो उसके साथ हम क्या करते हैं, कनेक्ट करके पढ़ाते हैं, ताकि आपको नई चीज़ पढ़ने में ज़्यादा डिफिकल्टी ना हो, आपको आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट ना करे। तो प्रीवियस नॉलेज को रिकॉल करना इम्पॉर्टेंट होता है, ये टीचर आपसे बोलती है, प्रॉम्प्ट करती है, प्रॉम्प्टिंग यानी प्रेरित करती है, बिल्कुल सही है। दूसरा है recalling the previous knowledge help student to connect the knowledge Known knowledge to the new knowledge. बिल्कुल सही, प्रीवियस नॉलेज से हम कनेक्ट करते हैं, है ना, कनेक्शन एस्टेब्लिश करते हैं, ताकि आपका जो सेशन देखिएगा सीबीएसई का जो सेशन स्टार्ट होता है, सीबीएसई जो स्कूल्स हैं उनके सेशन अप्रैल से स्टार्ट हो जाते हैं, तो पूरे अप्रैल उनको प्रीवियसली जो उन्होंने प्रीवियस क्लास में जो भी चीज़ें पढ़ी हैं उसको रिकॉल कराया जाता है। तो ये एक कनेक्शन स्टैब्लिश करता है और ये भी ऑप्शन सही है, यानी A assertion is right, reason is right and reason is the correct explanation of assertion, यानी ए, यानी यहाँ पे ऑप्शन नंबर 4 सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। Question number 10, A teacher of class 8th asked her learner to produce a leaflet about saving energy at home as an assignment. This task will cater to which feature of language? यानी एक टीचर है, वो अपने बच्चों से क्या बोलती है कि आप एक लीफलेट तैयार कीजिए जिसमें आपको बताना होगा कि किस तरह से आप एनर्जी को सेव कर सकते हैं। लीफलेट क्या होता है, एक तरीके से आप पैम्पलेट आपने देखा होगा ना, पैम्पलेट होता है ना, जैसे आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हो या आप किसी शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में जाते हो तो वो छोटे-छोटे पैम्पलेट रखते हैं अपने नए प्रोडक्ट के बारे में। आप बैंक में जाओगे तो बैंक वाले अपने नए प्रोडक्ट के बारे में छोटे-छोटे पैम्पलेट आपको देंगे। तो वो क्या होता है, एक तरीके से शॉर्ट इन्फॉर्मेशन होता है अपने, इसके अपने आइडिया को दूसरों तक पहुंचाने के लिए, अपने जो उनकी नए-नए पॉलिसीज रहती है उसको छोटे से पेज में आपको छोटे-छोटे पैम्पलेट के रूप में वो देते हैं। तो वो होता है लीफलेट। तो बच्चे को एक लीफलेट तैयार करना है और किस पर, सेविंग एनर्जी एट होम, और वो क्या है, असाइनमेंट के रूप में उसको लिया जाता है। ठीक है, this task will cater to which feature of language, इससे कौन सी लैंग्वेज की फीचर क्या होगी, कैटर होगी, है ना, यानी डेवलप होगी। यानी क्वेश्चन क्वेश्चन फॉर्म ये तो होगा नहीं, कंपैरेटिव ये भी नहीं होगा, पास्ट टेंस ये तो बिल्कुल भी गलत है, और पॉजिटिव इंपरेटिव इसको हम बोलते हैं। इस टास्क को हम लोग इस ये, ये जो किया जा रहा है एक्टिविटी, इसको हम बोलते हैं पॉजिटिव इंपरेटिव, यानी अच्छे, अच्छी तरीके से बच्चे पर इफेक्ट डालेगा, है ना। इस, इसीलिए इस ऑप्शन के साथ हम जाएंगे। Option number 2 will be the correct answer of this question. Now move on to next question. अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। While play, while planning a lesson, one of the objective is to enable learner to produce typical business communication with customer. The objective match with one of the type of the text generic list below. यानी क्या होता है, बच्चे को हम किस तरह से लेसन प्लान जब हम बना रहे हैं तो one of the objective to enable learner, lesson plan बनाने टाइम हम क्या लिखते हैं, ऑब्जेक्टिव लिखते हैं कि हमारा व्हाट मेन पर्पस क्या है, है ना, हम, हमारा पर्पस क्या है इस लेसन को बनाने का, इस लेसन को प्लान करने का। उसमें चार पांच ऑब्जेक्टिव हमें लिखना होता है। तो उसमें से एक ऑब्जेक्टिव क्या है कि हमें बच्चे को क्या करना है, बच्चे में बिजनेस कम्युनिकेशन की एबिलिटी को, है ना, enable learner to produce typical business communication. Business communication का मतलब होता है फॉर्मल कम्युनिकेशन, यानी बच्चे को, बच्चे का कम्युनिकेशन इतना अच्छा हो जाए कि वो किस तरह से कस्टमर से डील करते हैं वो उनमें डेवलप हो जाए। This activity match which of the type of text generic list below, यानी इसमें से आपको बताना है कि कौन सी, मतलब यहाँ पे चार आपको दिया है टेक्स्ट, कौन सी एबिलिटी यहाँ पे डेवलप होगी बच्चे की अगर हम उस, उन्हें बिजनेस कम्युनिकेशन वाली जो स्किल है बच्चों में हम डेवलप कराएँगे, किस तरह से डील करना है, अ, कस्टमर से। बिजनेस कम्युनिकेशन क्या होता है, डिफरेंट टाइप का कम्युनिकेशन रहेगा, उनके बोलने का तरीका है ना, उनके, अ, यहाँ तक कि उनका जो पॉस्चर होता है, है ना, जेस्चर होता है, पॉस्चर होता है, वो सब अलग रहता है। तो उसके लिए आप यहाँ पे बोल रहे हैं this objective match which of the following, यानी इस ऑब्जेक्टिव से कौन सा पर्पस फुलफिल होगा, यानी यहाँ पे लेटर यहाँ पे सही होगा। लिस्ट बिलो, यहाँ पे लेटर आर्टिकल के लिए नहीं होता है। लेटर क्या होता है, बहुत ही फॉर्मल तरीके से आप लिखते हो, है ना, डिस्क्रिप्शन नहीं होगा, रिपोर्ट नहीं होगा, ये होगा लेटर, यानी ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन नंबर इलेवन हो गया ना, ट्वेल्व देखते हैं। A teacher ask student to look at the four musical instruments in the picture. Teacher क्या बोलती है, पिक्चर में चार डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट दिए हुए हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट दिए हुए हैं। मान लो, मान लीजिए हारमोनियम दिया हुआ है, गिटार दिया हुआ है, सितार दिया हुआ है, तबला दिया हुआ है, चार दिए हुए हैं। ठीक है, उस चारों को क्या करती है, देखने के लिए बोलती है। And discuss why they are use in a different musical context. अब क्या है, अलग अलग म्यूजिकल, चार म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, उसको टीचर बोलती है आप देखिए और डिस्कस कीजिए आपस में। डिस्कस कब करते हैं हम, आपस में करते हैं। डिस्कस कीजिए कि इसको अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में हम क्यों यूज करते हैं, why they are use in different musical context, अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में हम क्यों यूज करते हैं, यानी अलग अलग संदर्भ में हमको यूज करते हैं। गिटार का यूज कहीं और करते हैं हम, है ना। जैसे वो अलग बात होती है कि जब कॉम्पोजिशन, म्यूजिक कॉम्पोजिशन होता है तो हम, आ, सबका एक साथ यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पे डिफरेंट म्यूजिकल, आ, आ, इंस्ट्रूमेंट जो है अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट में यूज करने का मतलब तबला का यूज कहीं और हो रहा है, है ना, तो इसका पर्पस क्या है। तो इस तरह के क्वेश्चन क्या मतलब किस ओर आपको संकेत करते हैं। तो choose the cognitive skill that match this activity. ये स्किल जो ये सोचने के, के लिए, डिस्कस करने के लिए जब टीचर बोलती है बच्चों से, तो कौन सी कॉग्निटिव स्किल यानी कौन सी संज्ञानात्मक स्किल जो है बच्चों की वो डेवलप होगी। कॉम्पोजिशन यहाँ पे करने के लिए टीचर नहीं बोल रही है, आप म्यूजिक कंपोजर नहीं हो, आप कॉम्पोजिशन नहीं करना है। यहाँ पे रीजनिंग, यहाँ पे तर्क भी नहीं लगाना है, यहाँ पे इमेजिनेशन भी नहीं करना, सिंपली यहाँ पे एनालाइज करना है। एनालाइज कब करेंगे, चारों को एक साथ रखेंगे और चारों के बारे में डिस्कस करेंगे कि हाँ इस तरह का सॉन्ग होता है तो ज़्यादातर ये बजा, बजाते हैं हम, इसको यूज़ करते हैं, है ना। गिटार हम, अ, इस, इस कॉन्टेक्स्ट में यूज़ करते हैं, इस संदर्भ में। तो इस तरह से एनालाइजिंग स्किल जो होगी वो बच्चों की डेवलप होगी। Option number first will be the correct answer of this question. Now move on to next question.
क्वेश्चन नंबर थर्टीन देंगे when when monolingual speaker move from formal to informal mode of speech within the same spoken और gesture idea they are engaged in. यानी मोनोलिंगुअल स्पीकर का मतलब होता है एक लैंग्वेज बोलने वाला, मूव करता है फॉर्मल टू इनफॉर्मल। फॉर्मल क्या होता है? बहुत ही सोच समझ के बोलना, बहुत ही एक्यूरेट बोलना, है ना, बहुत ही ग्रामेटिकली सही बोलना, इस तरह को हम फॉर्मल बोलते हैं। इनफॉर्मल यानी आप ना कैजुअली बोल रहे हो, कैजुअल मूड में हो, उसको हम बोलते हैं informal mode speech. Within the same spoken as gesture, gesture idea they are engaged in. तो वो क्या है? जब आप स्विच करते हो, है ना, यहाँ पर क्या हो रहा है, जब आप स्विच कर रहे हो यानी यहाँ पे चेंज कर रहे हो, है ना, when a monolingual speaker move from formal to informal, formal से आप इनफॉर्मल में क्या कर रहे हो, आप चेंज कर रहे हो, मोड ऑफ, मोड है ना, mode of speech within the same spoken और gesture they are engaging in. इसका मतलब क्या होता है? तो देखिए इसमें क्या दिखा, code mixing, code switching, dialect and socio linguistic. सबसे पहले तो यहाँ पे डायलेक्ट होगा नहीं, डायलेक्ट का मतलब होता है बोली, तो यहाँ पे बोली तो है नहीं। सोशल लिंग्विस्टिक का मतलब है कि सोसाइटी में लैंग्वेज का यूज करना और किस तरह से प्रॉपर वे में आप यूज कर रहे हो, वो होता है सोशल लिंग्विस्टिक, तो ये भी नहीं होगा। यहाँ पर आप देखो कि फॉर्मल से इनफॉर्मल में आप स्विच कर रहे हो, है ना, चेंज कर रहे हो, within the same spoken gesture, आपका जेस्चर सेम है, आइडिया सेम है, लेकिन वो होती है कोड स्विचिंग, याद रखिएगा। अब आपको पता करना होगा कि what is the basic difference between code mixing and code switching. मैंने पहले भी आपको बताया था कि मैं आपको आगे चल के बताऊंगी, इसको ध्यान में रखिएगा, पढ़ के जरूर जाइएगा वो कि कोड मिक्सिंग क्या होती है, कोड स्विचिंग क्या होती है। अब देखिए सपोज मैं आपसे बोलूं, देखिए सपोज मैं आपसे बोल रही हूँ कि CTET बहुत लॉजिकल क्वेश्चन देता है। मैंने क्या बोला, CTET बहुत लॉजिकल क्वेश्चन देता है। तो मैंने क्या बोला, हिंदी के वर्ड बोले, उसमें लॉजिकल क्वेश्चन जो हुआ, लॉजिकल क्वेश्चन इंग्लिश के वर्ड को मैंने डाल दिया। एक मैंने पूरा पूरा सेंटेंस हिंदी में बोला, उसमें दो वर्ड मैंने क्या बोल दिए, हिंदी इंग्लिश के डाल दिए, लॉजिकल क्वेश्चन। मैंने स्टार्ट क्या किया, CTET बहुत लॉजिकल क्वेश्चन देता आ रहा है या देता है, यानी हिंदी बोलते बोलते एक दो वर्ड जब आप इंग्लिश का मिक्स करते हो तो उसको बोलते हैं कोड मिक्सिंग। उसको क्या बोलते हैं, कोड मिक्सिंग। याद रखिएगा कोड मिक्सिंग क्या होता है, जब आप एक लैंग्वेज में मान लो इंग्लिश के पूरे वर्ड बोल रहे हो, उसमें दो चीज हिंदी के डाल दिए। ऐसा नहीं कि आप हिंदी बोल रहे हो और इंग्लिश के वर्ड को ही डालेंगे तो कोड मिक्सिंग, वो किसी भी भाषा के साथ हो सकता है, किसी भी लैंग्वेज के। आप इंग्लिश के पूरे पूरी सेंटेंस आपने इंग्लिश की बोली और उसमें एक दो हिंदी की डाल दी, तो वो होती है कोड मिक्सिंग, यानी एक दो वर्ड को ऐड करना, है ना, किसी भी लैंग्वेज में दूसरे लैंग्वेज के ऐड, दूसरे लैंग्वेज को दूसरे लैंग्वेज के वर्ड को किसी दूसरे लैंग्वेज में बीच बीच में डाल देना, वो होता है कोड मिक्सिंग। कोड स्विचिंग क्या होता है? आपने पूरा सेंटेंस इंग्लिश में बोला और दूसरा सेंटेंस आपने हिंदी में बोल दिया, तो ये होती है कोड स्विचिंग, यानी आपने सेंटेंस को ही स्विच कर दिया दूसरे लैंग्वेज में। जैसे मैंने क्या बोला, आपके घर में आपकी फ्रेंड और उसकी मदर आ रही है, ठीक है, तो आपकी फ्रेंड का मान लो, आपके फ्रेंड का मान लो राहुल नाम है, या कुछ भी नाम हो सकता है, समीर नाम है, समीर नाम है आपके फ्रेंड का। तो उन्होंने डोर, डोर को नॉक किया और डोर नॉक किया, आप खोलने गए तो सबसे पहले आप ग्रीट करते हो, है ना, आप वेलकम करते हो। तो वेलकम करने टाइम आप क्या बोलोगे, अपने फ्रेंड को सबसे पहले आप देखोगे तो बोलोगे hello Sameer how are you, आप बोलोगे ना। तो उसके बाद आपने समीर, समीर जो भी बोला रिप्लाई किया, I am fine thank you जो भी बोला। उसके बाद आपको तुरंत उसकी मदर दिख गई, तो आपने अपनी पूरी लैंग्वेज को स्विच करी, क्योंकि उनकी मदर इंग्लिश नहीं जानती। आपने बोला नमस्ते आंटी कैसे हो आप, ठीक है। तो आपने पूरी की पूरी लैंग्वेज को पहले आपने इंग्लिश में बोला और फिर उसको स्विच कर दिया हिंदी में। स्विच करने का मतलब आपने बदल दिया, स्विच करना का मतलब है चेंज कर दिया हिंदी में। पहला बोला how hello Sameer how are you, I am fine thank you, ठीक है। उसके बाद आपने बोला नमस्ते आंटी कैसे हो आप, या, यानी यहाँ पे इंग्लिश का यूज करके फिर स्विच कर, स्विच हो जाते हो हिंदी में। ये होती है कोड स्विचिंग। और यहाँ पे यही हो रहा है, तुरंत आप क्या कर रहे हो, फॉर्मल से इनफॉर्मल मोड ऑफ स्पीच में जब चले जाते हो, same spoken and gesture idea, आपका जेस्चर वही है, आइडिया वही है, लेकिन आप स्विच करते हुए होती है कोड स्विचिंग। समझ में आई बात? इसको याद करके जाइएगा, ध्यान में रखिएगा, इससे क्वेश्चन आ सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे question number 14। Children informal interaction, friendship, relationship and other in their community are based on their use of which form of language. अब यहाँ पे एक एक वर्ड को ध्यान दीजिएगा, इंटरेक्शन, फ्रेंडशिप, रिलेशनशिप, कम्युनिटी, ये किसके वर्ड है? ये सोसाइटी के वर्ड है, सोशल वर्ड है, सोशल इंटरेक्शन के वर्ड है, है ना। इनफॉर्मल इंटरेक्शन यानी इनफॉर्मल नॉर्मल बातचीत हो रही है, है ना, फॉर इनफॉर्मल है। फ्रेंडशिप आप करते हो, रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करते हो, कहाँ पे? With other in their community, समाज में, सोसाइटी में, are based on the use of which form of language. क्या वो एकोमोडेशन है? एकोमोडेशन का कहीं लेना नहीं होता, ये होता है मॉडिफिकेशन करना, चेंजेस करना, ये पियाजे से रिलेटेड है। एसिमिलेशन भी नहीं होगा, नए इंफॉर्मेशन को ऐड करना होता है। सोशल लैंग्वेज सोशलाइजेशन इसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं? लैंग्वेज सोशलाइजेशन, जहाँ पे आप इंटरेक्शन करते हो इनफॉर्मल मोड में, फ्रेंडशिप करते हो, रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करते हो कम्युनिटी के अंदर, वो होता है लैंग्वेज सोशलाइजेशन, ठीक है। In culture, in कल्चरेशन क्या होता है, व्हाट इज इनकल्चरेशन? इनकल्चरेशन क्या होता है, अब देखिए इसको आप समझिए, दो होता है, एक इनकल्चरेशन होता है और एक एकल्चरेशन होता है। क्या होता है, एक होता है इनकल्चरेशन और एक होता है, यानी आपको मिलेगा इनकल्चरेशन या ए ई एन को हटाकर, ई एन को हटाकर ए सी लगाते हैं, एक ए ए कल्चरेशन के नाम से हम जानते हैं। अब इसमें क्या होता है, इनकल्चरेशन में क्या होता है, एक होता है होस्ट और एक होता है रिसीविंग, ठीक है। होस्ट होता है, होस्ट कल्चर होता है और एक होता है रिसीविंग कल्चर, ठीक है। होस्ट कल्चर क्या होता है, जिससे मान लीजिए कि मैं हूँ, मैं हूँ, अ, होस्ट कल्चर, है ना, मेरी हिंदी बहुत अच्छी है, ठीक है, मेरी हिंदी बहुत अच्छी है, मैं हूँ होस्ट कल्चर। होस्ट कल्चर जिससे आप कुछ सीखते हो, और रिसीवर जो सीखने वाला होता है, रिसीविंग कल्चर। मान लीजिए कि कोई इंग्लैंड से आ रहा है तो वो क्या आ रहा है, हिंदी मुझसे सीखना चाह रहा है, तो ये रिसीविंग कल्चर हो गया, इंग्लैंड का वाला कल्चर। और होस्ट कल्चर क्या हो गया, यह हमारी हिंदी है, मैं होस्ट कल्चर हूँ और ये रिसीविंग कल्चर है, ये होता है। तो सॉरी, यहाँ पर होस्ट कल्चर क्या होता है, एक सेम कल्चर में जब आप हो, आप क्या करते हो, कल्चर को क्या करते हो, ट्रांसफर करते हो, same host culture same context में। इसमें क्या होता है, देखिए बताती हूँ फिर से क्लियर से। इसमें होता है जो आपका होस्ट कल्चर है और रिसीविंग कल्चर है, होस्ट कल्चर और रिसीविंग कल्चर सेम सोसाइटी का होता है, या इसमें सेम सोसाइटी का होता है, यानी सेम सोसाइटी का होना कि एक ही सोसाइटी में रह रहे हैं लेकिन आप क्या कर रहे हैं, अपने कल्चर को क्या कर रहे हैं, ट्रांसफर कर रहे हैं एक दूसरे से, वो होती है इनकल्चरेशन। और एकल्चरेशन में क्या होता है, आपका होस्ट कल्चर और रिसीविंग कल्चर दूसरा होता है। जैसे मैंने पहला एग्जाम्पल दिया ना कि आपको, आ, आप अमेरिका का कोई आदमी है और आपसे हिंदी सीखना चाहता है, तो ये दोनों बिल्कुल डिफरेंट कल्चर हो गए, वहाँ पे एकल्चरेशन होता है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, ये पूछा तो नहीं जाता, बस काइंड थोड़े से आपको इन्फॉर्मेशन के लिए मैंने इसको बता दिया। तो यहाँ पे कौन सा होगा, language socialization is the correct answer. चलिए अगले क्वेश्चन की हम देखते हैं, जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है। आपको कंटिन्यू english pedagogy की क्लास आती रहेगी, है ना, दो तीन दिन और आएंगे ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा इसका प्रिपरेशन कर सके। In case of vocabulary use, grammar provide a pathway for learner to, यानी जब आप वोकेबुलरी का यूज करते हो, in case of vocabulary use grammar provide a pathway for learner to, grammar क्या पाथवे, क्या आपको पाथ प्रोवाइड करता है? पहला, combine lexical item into meaningful and communicative expression, ये तो बात सही लग रही है। Retell listening input into oral output, ये नहीं है। Drafting formal piece of writing in a higher class, ये भी नहीं होगा।
Speak in a formal situation with great accuracy and confidence. ठीक है, ये तो है कि ग्रामर रूल आपको आ जाने से आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है, आपकी एक्यूरेसी डेवलप होती है। लेकिन अगर आप इससे भी अच्छा ऑप्शन देखें तो आपको ये लगेगा कि combine lexical item, lexical item का मतलब क्या होता है, जिसकी मीनिंग होती है, है ना, मीनिंगफुल आइटम, जिसकी एक प्रॉपर मीनिंग होती है डिक्शनरी में, उसको हम लेक्सिकल आइटम कहते हैं। Into meaningful and communicate expression, आपके कम्युनिकेटिव एक्सप्रेशन, आपकी जो एक्सप्रेशन रहे ग्रामर के थ्रू वो बहुत ही अच्छे तरीके से एक पाथवे प्रोवाइड करेगी, जहाँ पे आपको पता रहेगा कि आपको नाउन का, प्रोनाउन का, एडजेक्टिव का, एडवर्ब का, है ना, कहाँ फ्रेज का यूज़ करना है, कहाँ क्लॉजेस का यूज़ करना है, इन सब चीज़ों को एक पाथवे प्रोवाइड करता है कौन, आपका ग्रामर, जिससे आपका एक्सप्रेशन जो होता है वो बहुत अच्छा होता है, मीनिंगफुल एक्सप्रेशन होता है ना। सबको कंबाइन करने का काम कौन करता है, ग्रामर करता है, जब आप वोकेबलरी का यूज करते हो, यानी option number first will be the correct answer of this question. तो ये थे आज के कुल 15 क्वेश्चन। आई थिंक आपको, आई होप आपको ये 15 क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching, bye.